नमस्कार दोस्तों, आज की विडियो ﷺ Senior Citizen को ले करके बहुत ही महत्रपूर है और senior citizen हो या junior citizen हो, senior वही होते हैं, जो पिता होते हैं, junior वही होते होते हैं, जो बेटे होते हैं तो मतलब अगर पिता को कोई लाग मिल रहा है, तो बेटे के लिए भी तो बहुत सही है न? तो दोस्तों इस पर मैं आज चर्चा करूंगा जो सिनियर सिटीजन की कंडीशन हमारे भारत में समय है आज के टैम पे क्या हो रहा है कि पिता अपने बच्चे को पाल पोस करके दो बढ़ा कर देता है पढ़ा लिखा करके एक काविल इनसान बना देता है और जब वो काविल इनसान बन जाता है तो लोग बाग के चार निगाह में चाहर जाता है और उसके बाद उसके साधी हो जाती है साथी व्या होने के बाद लड़का एक लड़के कबाब बनता है मतलब वो भी पिता हो जाता है और जब पिता हो जाता है तो अपने लड़के से बहुत गहरा प्रेम और इसने करने लगता है और अपने पिता को भूल जाता है कि मेरा पिता भी मेरे साथ ऐसे ही इसने और प्य बठ्धी रहती है, तक तक सब बढ़िया चलता रहता है। पापा पापा रहते हैं। और जब बहु आ गई है। उसके बार जैसे जैसे ब्रध्धा वस्था आती जाती है। तो उसमें क्या होता है कि लड़के का प्रेम जो है, वो पिता के लिए कम होता जा रहा है। और से कम ही ऐसे बहू और बेटे हैं जो ब्रध्धा वस्था में अपने माता-पिता की सेवा करते हैं क्योंकि जो ब्रध्धा आश्रम बने हुए हैं इसको देखते हुए यह मैसूस हो रहा है कि यहां पे जो माता-पिता हैं कई एक लोगों से मालूम भी किया गया तो उनके लड कुर्ता एक धोती अगर मा है तो दो रोती एक धोती सिर्फ इतने लगता है और कहीं भी साइड में एक चार पाई में अगर लिटा दो तू पढ़े रहते हैं आपका धर देखते रहेंगे आप कि सुरच्छा करते रहेंगे मगर किसी कोई गवारा नहीं है कि हम नहीं रखे दो कहता हम नहीं रखेंगे अगर दो लड़के हैं तीन लड़के तो तीनों में आपस में जगड़े होते रहते हैं अगर एक अकेला है तो वो भी नहीं करता कि हम क्यों करें और जा करके उनको ब्रद्धा असरम में छोड़ दिया जाता है अब ब्रद्धा असरम में इसलि साइट बैट करके बना खा सकते थे क्यों ऐसा हो रहा है क्योंकि उनके पास अगर आए नहीं है तो इस विशेक पर सरकार को सोचना चाहिए तो सरकार को क्या करना चाहिए उससे पहले दोस्तों अगर आप लोग मेरे चैनल में नहीं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल करिएगा अगर चोटा मैटर है तो उसको मैं कमेंट में साल्व कर दूंगा अगर बार मैटर है तो वीडियो के पैकेज उना करके आप लोगों तक पहुंचाओंगा तो दोस्तों सरकार अगर यह जो ब्रधा लोग है जो ब्रधा आस्रम में जाते हैं इनकी एक सूची बनाना चाहिए लोगों से सर्वे करवा करके जैसे वाटर आईडी बनवाई जाती है कई प्रकार के कारे होते हैं उनका सर्वे होता है तो इनकी एक सूची बनवानी चाहिए सूची बनवा करके कि जितने लोगों के पास कोई किसी प्रकार किया नहीं है ना सम्पत्ती है ना उनके लड़के देख भाल कर रहे हैं ना तो कोई आसपड़ोस वाला उनका देख भाल कर रहा है उनको ब्रध्धासरम जाने के लिए भी कोई नहीं है वो ऐसे पड़े हैं अगर कोई दो रोती दे दिया तो खा लिये नहीं दिये तो नहीं खाए पूल के नीचे पड़े हैं रोड के पास पड़े हैं दवा नहीं हो रही है किसी प्रकार की उनको मलब कोई सुविधा नहीं हो रही है ऐसे लोगों को सरकार का एक सर्वे करवाना किस गाव में कितने हैं और किस प्रकार के कैसे लोग हैं कि जो जिनके आगे पीछे कोई नहीं है उनके लिए जब सर्वे हो जाए कितने हैं कैसे कंडिशन में उनको रखने के लिए या तो हरे गाव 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 एक सुविधा होने चाहिए उनके खाने पीने की सब हरे प्रका करके हर महीने सिनिया सिटीजन सरकार को देना चाहिए क्योंकि जीवन यापन करने के लिए ये पैसा उनके लिए बहुत जरूरी है कि वो कम से कम अपना पेड़ भर सकें अगर संसार में आए हैं कहते हैं कि अगर कोई जमीन है अगर वो लावारिस है उसका कोई वारिस नहीं वो सरकार की है तो ठीक इसी प्रकार अगर कोई ब्रधा आदमी है कोई सीनियर आदमी है और उसके आगे पीछे कोई नहीं है कोई देखभाल नहीं कर रहा है तो उसकी भी जिम्मेदारी सरकार की ही बनती है तो सरकार को ये चाहिए कि वो जितने सीनियर सिटीजन है इनके भ खाते खुले हुए हैं या उनका एकाउंट अलग से खुलवाया जाएगा खुलवा करके किसी भी थ्रू उनको उन तक पैसा पहुंचाना चाहिए क्योंकि वह भी भारत के एक नागरिक हैं जब ओठ होती है तो भी एक हिस्सा बनते हैं और वो हिस्सा बनने के बाद फिर एक कूले के सरीखे पढ़े रहते हैं तो इस कंडीशन को देखते हुए मैं सरकार से यह आगरा करता हूं और ट्रे करता हूं कि इनके विशाय में जरूर कुछ नकुछ सोचा जाए ताकि यह लोग अपना सही से जीवन एपन कर सके तो इस बिशाय में सरकार को सोचना बहुत जरूरी है अगर ऐसा हो सके तो बहुत अच्छा होगा जितने सिनियर ऊटीजν हैं उनके लिए बहुत आच्छा होगा क्योंकि देश में जो सिनियर सिटीजनों की हालात हैं उनको देखते हुए बहुत गंबीर और विचारीनी द तो दोस्तों आसा करतों की बीडियो आप लोग बहुत अच्छी लगयों कि अच्छी लगयों कमेंट करिएगा सेयर करिएगा धन्यवाद